वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन में ऑल को प्रेस कर दीजिए। नमस्कार, TRAINS AND TRAVEL में आपका नैमिषारण्य से बहुत बहुत स्वागत है। ये वीडियो भेजा है राजा राम जी ने, जो कि हमारे सब्सक्राइबर हैं। राजा राम जी, वीडियो भेजने के लिए धन्यवाद। नैमिषारण्य स्टेशन के पास पड़ने वाली लेवल क्रॉसिंग पर आज 3 अगस्त को सुबह 8 बजे से रात्रि 8 बजे तक का यहाँ पर ब्लॉक लिया गया है। ट्रैफिक बंद रहेगा। इस लेवल क्रॉसिंग के ऊपर से यातायात को बंद करके यहाँ पर रेल पथ की जो मरम्मत है उसको किया जा रहा है। यहाँ पर पटरियों को ज़मीन से ऊपर उठाने का रेलवे काम कर रही है, जिसके चलते यहाँ पर इस रोड पर जाने वाला जो ट्रैफिक है उसको बंद कर दिया गया है। जैसा सामने आप देख सकते हैं, लेबर लगी हुई है। ये हरदोई सीतापुर सड़क मार्ग है, जिसके ऊपर यहाँ पर तेज़ी के साथ कार्य चल रहा है। आप देख सकते हैं ट्रैक की ओवरहॉलिंग हो रही है। ये फाटक संख्या बारह बटा सी है। यहाँ पर आवागमन पूरी तरह से बंद कर दिया गया है, जिससे स्थानीय लोगों को थोड़ी दिक्कत का सामना आज करना पड़ेगा एक दिन। और कार्य आप देख सकते हैं चल रहा है। मीडिया में भी समाचार पत्रों में फोटो के साथ न्यूज़ प्रकाशित की गई है। तो लेबर लगी हुई है और सीतापुर बालामऊ रेलखंड है ये, जो कि मिश्रिख नैमिषारण्य होते हुए आगे जाता है, बालामऊ जंक्शन में मिलता है, जो कि लखनऊ हरदोई वाला रूट है। और इस मार्ग पे भी रेलगाड़ियाँ बहुत कम हैं। नैमिषारण्य से लखनऊ तक लोकल ट्रेन या मेमू ट्रेन चलाए जाने के लिए उत्तर रेलवे को भी कई बार लिखा गया है, क्योंकि चक्र तीर्थ है और यहाँ पर श्रद्धालु आते हैं देश विदेश से, तमाम सारे जो यहाँ पर श्रद्धालु पहुँचते हैं उनके लिए लखनऊ जंक्शन से भी सीतापुर जंक्शन होते हुए नैमिषारण्य तक चलाई जा सकती है ट्रेन, या आगे पूरा बालामऊ जंक्शन तक सर्कुलर रेल आप चला सकते हैं, जो कि लखनऊ उत्तर रेलवे से लखनऊ जंक्शन तक बालामऊ, नैमिषारण्य, सीतापुर सिटी, फिर सीतापुर जंक्शन होते हुए आए। तो इस प्रकार से कुछ योजना बनानी चाहिए रेलवे को।